आज हम भारत का ओलंपिक्स में क्या योगदान है, ओलंपिक्स में भारत ने कब भाग लिया, उसके बारे में बात करेंगे। आज का टॉपिक रहेगा भारत का पहला gold medal भारत ने कब जीता, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। साथ ही हम ये भी डिस्कस करेंगे कि ओलंपिक्स में अब तक भारत ने कुल पदक कितने जीते और अंतिम gold medal कब जीता। सबसे पहले बात करते हैं एम्स्टर्डम ओलंपिक्स में जब आयोजित किया गया था, जिनका नौवां संस्करण था। कौन सा संस्करण था? नौवां संस्करण था। और आधुनिक ओलंपिक की जो शुरुआत थी अठारह सौ छियानवे में की गई थी। पहले ओलंपिक अठारह सौ छियानवे में आयोजित किए गए थे। फादर ऑफ आधुनिक ओलंपिक के जो पिता थे, पितामह थे, कुबर्टिन्स को कहा जाता है। ठीक है, अगला जो टॉपिक रहेगा, महिलाओं ने ओलंपिक्स में कब भाग लिया था? तो 1900 ईस्वी में महिलाओं ने ओलंपिक में भाग लिया। सबसे इम्पोर्टेंट बात है जो एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। भारत का पहला gold medal कब हुआ था? हॉकी में अठारह उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में भारत ने पहला ओलंपिक्स में पदक जीता था। इसी के साथ हम बात कर रहे हैं कि 2000 भाई भारत ने अब तक सबसे ज़्यादा पदक किस ओलंपिक्स में जीते हैं? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे ज़्यादा ओलंपिक पदक भारत ने 2021 के ओलंपिक्स में जीते हैं। कहाँ आयोजित किया गया था? टोक्यो में, टोक्यो जापान में। ठीक है, और कितने पदक जीते हैं अब तक के? सात पदक जीते हैं। इससे पहले 2012 के लंदन ओलंपिक्स में, कौन से ओलंपिक्स में? 12 के लंदन ओलंपिक में भारत ने छः पदक जीते थे। भारत ने छः पदक जीते हैं। 12 के बाद में 16 के ओलंपिक्स में दो पदक जीते हैं, एक कुश्ती में, रेसलिंग में, सेकंड बैडमिंटन में। बैडमिंटन में भारत के लिए पदक जीतने वाली पहली महिला कौन थी? 2012 के ओलंपिक्स में बैडमिंटन में सानिया नेहवाल ने जीता था। ठीक है, सानिया नेहवाल का संबंध किस राज्य से है? तो हरियाणा राज्य से है। भारत में उस महिला का नाम बताओ जिन्होंने पहली बार ओलंपिक्स में पदक जीता था। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात है, किसने जीता था? 2000 के सिडनी ओलंपिक्स में कर्णम मल्लेश्वरी ने भारत का एकमात्र पदक जीता था, वो भी वेट लिफ्टिंग में जीता। किसमें? वेट लिफ्टिंग में जीता था। अब 2021 की हम बात करें, अब 2022 लगा हुआ है, 2021 के ओलंपिक्स में भारोत्तोलन में मीराबाई चानू ने भारत के लिए सिल्वर पदक जीता है। किसमें? वेट लिफ्टिंग में। कितने साल बाद जीता है? 21 साल के बाद वेट लिफ्टिंग में पदक जीता है। नेक्स्ट हम बात करें हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पीवी सिंधु के बारे में। किसके बारे में? पीवी सिंधु, जो ओलंपिक से संबंधित बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पीवी सिंधु ने 2016 के ओलंपिक्स में, रियो ओलंपिक्स में भारत के लिए पदक जीता। इसी के साथ 2021 में भारत के लिए पदक जीतने वाली बैडमिंटन में डबल दो पदक जीतने वाली रेगुलर पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी बन गई हैं। वहीं हम बात करें 2008 के ओलंपिक में विजेंद्र के साथ साथ सुशील कुमार ने भी, सुशील कुमार ने रेसलिंग में व विजेंद्र ने बॉक्सिंग में पदक जीतकर भारत का नाम रोशन किया। अभी हम बात करें दो बार को रेसलिंग में पदक जीतने वाले सुशील कुमार ने 2008 के ओलंपिक्स में और 2012 के ओलंपिक्स में भारत के लिए पदक जीता है। ठीक है, ऐसे कौन से खिलाड़ी हैं? ये सुशील कुमार हैं, इनका संबंध हरियाणा से है। रेसलिंग में कहें तो योगेश्वर दत्त ने भी 2012 के लंदन ओलंपिक्स में भारत के लिए पदक जीता था। अभी हाल ही में रवि रवि कुमार दहिया और बजरंग पुनिया ने भारत के लिए पदक जीता। रेसलिंग रेसलिंग यूँ कहें भारत में ओलंपिक्स में भारतीयों के लिए जान है, हर बार पदक रेसलिंग में जीतते हैं। एम्स्टर्डम ओलंपिक में 2018 2028 में ये जो मेडल है ये 2000 ये 1928 का पदक है। भारत के 2021 के ओलंपिक्स में जो ट्रैक एंड फील्ड्स में पहला पदक तो 121 वर्ष के बाद भारत का track and field का पहला पदक है। इनका संबंध जेवलिन थ्रो से है। ये जो पदक देख रहे हैं भारत का track and field में नीरज कुमार चोपड़ा, इनका संबंध हरियाणा से है और ये पानीपत के रहने वाले हैं। ये जो ओलंपिक का पदक जो नीरज चोपड़ा, पूरे भारत को इस पदक को प्राप्त करने के लिए 121 साल लग गए हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट रहेगा ये था अभी हाल ही में टोक्यो ओलंपिक्स का जो gold medal है, इसका जो आप हाल में ये देखो ऐसा इसकी जो पृष्ठभूमि है, ये पृष्ठभूमि है जो टोक्यो ओलंपिक की और जो बीस में होने थे और कोरोना काल के इनको पोस्टपोन कर दिया गया था। इस पदक को प्राप्त करने के लिए भारत के एकमात्र खिलाड़ी नीरज कुमार चोपड़ा ने इसे हासिल किया है।
नीरज कुमार चोपड़ा बहुत ही बेहतरीन खिलाड़ी हैं। इन्होंने जकार्ता इंटरनेशनल इंडोनेशिया में 2000 एशियन जो चैंपियनशिप थी 2018 में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता था। किसमें? जकार्ता इंडोनेशिया में 2018 में जो गेम हुए थे अभी एशियन चैंपियनशिप थी, इसमें लिए भारत के लिए पदक जीता था। नीरज चोपड़ा बेहतरीन जेवलिन थ्रोअर हैं और आज इन हरियाणा ही नहीं बल्कि पूरा ये भारतीय सेना में के जवान भी हैं और भारतीय सेना के उच्च पद पर कार्यरत हैं। तो ओलंपिक्स के इतिहास में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं भारत के। जैसे हम बात करें भारतीय हॉकी की, तो भारतीय हॉकी की हम बात करें 1980 के जो पदक के बाद भारत ने 2021 में टोक्यो ओलंपिक्स में कांस्य पदक जीता है। कितना समय का समय लगा? 41 ईयर का समय यहाँ उनको पदक जीतने में लगा है। तो मेरे प्यारे साथियों, आज का जो टॉपिक था ओलंपिक से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन थे इसके बारे में हम डिस्कस करा। अगर आपको को, कोई क्वेश्चन है या कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट करके बताएं।